और अपनी बहुजनों की संसफ़ बड़ी मस्यश्य वो अपनी डफली अपना रागा बजा रही है । हमारे बहुजन समाद के मकार धोके बाल दगाबाद जो नेता लोग बने हूँ है और अपने को ये कहते हैं कि हम बहुजनों के लीड रहान हैं सबसे ज़्यादा नालाइक भो लोग हैं अब बहुजनों के नेतम हग क्या कर रहे हैं नालाइक लोग चाहे वो लालू का लड़का हो चाहे वो निपिस कुमर हो चाहे पासवान का लड़का हो चाहे उपें तरिकुस्वा हो चाहे माजी हो क्या इससे बहुतन समाज का कल्यान होगा मोधी को हटाना है और राहूल को बनाना है राहूल हमारे रस्तिधार है क्या जितने भी बहुतन लीडर है राहूल की बात कर रहे हैं बाई स्ट्रोलिन क्यों नहीं बन सकता हैमंद सोरन क्यों नहीं बन सकता बेहंजी क्यों नहीं बन सकती छड़के साब क्यों नहीं बन सकते और बहुजन लीडर क्यों नहीं बन सकता लेकिन बहुजनों के लीडर ही बेवकूप है बाबा सहाब कहते हैं सब्द सब्द गड़ रहा हूँ अर्थ के लिए और सब्द सब्दों का अर्थ ही होता है अनर्थ के लिए हमें कौन सी बात कहा कहनी है और कहा नहीं कहनी इसका हमें बोध होना चाहिए ये प्रोग्राम हर बर्च होता है बहुजन स्वाजमान संग के बेनर तले मुझे बहुत खुशी होती है और मैं इस बहुजन स्वाजन संग का आजी बन मेंबर भी हूँ मैं एक बात काफी देर से सुना हूँ कि हम लोग पढ़े लखे लोग नहीं है हमको पढ़ना चाहिए हमको जज कलेक्टर बनना चाहिए हमको IPS Advocate Professor बनना चाहिए क्या 1950 के बाद जब से भारते सम्मिजान लागू हुआ है क्या हमारे समाज में लोग पढ़े लखे लोग नहीं हुए हर सारे UPSC की बैकेंसी निकलती है I.S. बनते हैं जज कलेक्टर बनते हैं Professor बनते हैं क्या वो बास्त में बहुजनों के कलान में बहुजनों के हित में कोई काम कर रहे हैं ये बड़ा चिंता का बिसे है सम्मान उसको मिलता है जो समाज के जन कलान के लिए काम करता है इस धर्ती पर सम्म्राट गोतम बुद्धा ने त्याक किया उनको पूरा बन नमन करता है ग्रेड़ता सम्म्राट एसोक ने त्याक किया उनको पूरा बिस्सुनमन करता है जोदवाप फुलेजी ने त्याक किया दोनों मिया बीवी ने मिलकर इस समाज को जगाने के लिए त्याक किया उनको सम्मान की नजरों से देखा जाता है मानवर कासिरान साहब ने अच्छी नोगरी करते हुए भी क्या किया इसलिए बहुजन समाज उनको बंदन अवननन करता है जो हमारे बहुजन समाज के मकार धोकेबाल दगाबाद जो नेतर बने हुए और अपने को ये कहते हैं कहम बहुजनों के लीडरान है सबसे ज़्यादा नालाइक वो लोग है मैं आपको एक अभी ताजा उजहान देता हूँ अभी पिहार में जनगन मा का सर्वे हुआ है अपनी आँख भी खोल लेना दिल भी खोल लेना दिमाग भी खोल लेना और उस सर्वे में ये आया है कि तिलक तराजिव और तलवार वाले लोग दस परसंट से कम है इतने दस परसंट से कम है और साड़े बानवे परसंट बहुजनों की आबादी है अब बहुजनों के नेता में क्या कर रहे हैं नाला एक लोग चाहे वो लालू का लड़का हो चाहे वो नितिश कुमार हो चाहे पासवान का लड़का हो चाहे उपें ते पुष्रा हो, चाहे माजी हो, चाहे वो, साहनी हो और कोई रेस का हुग का भाना में लगे हुए है क्या इससे बहुजन समाज का कल्यान होगा और अपनी बहुजनों की समसा बड़ी मशिया वो अपनी डफली अपना राज़ बजा रही है बहुजन सब्द की आप व्याक्षा समाज में करके देखिए बहुजन सब्द की हम अब चर्चा करते हैं तो कहते हैं कि हम लायवती की बात कर रहे हो बीएस्पी की बात कर रहे हो ये कोई नहीं बताता बहुजन हिताई बहुजन सुपाई कान दोलन ये बेहंदिक और कासी राम के नहीं है ये महामानवत तद्धागत गोतम पुत का है बहुज़न हीतावे बहुज़न सुकाई लोग कान कम पाई क्या हम लोग बहुज़न समाज बनाने के लिए क्याम करते हैं अपने पडोसी के साथ समता का, ममता का, बंदुता का, भाईचारे का प्रेम का महुर बनाते हैं कैसे बनेगा बहुदा समाज आप अपनी जाती में घमंड करते हैं अपनी जातियों में अपनी बेटी के लिए रिस्ता ढूरते हैं और बात बहुदा समाज की करते हैं जब तक पहुजन समाज में दिल और दिमाग से मन और मस्तक से खान पीन में रीती रिवाज में रहें सेन में भाई चारा नहीं होगा तब तक कुछ बात बनने वाली नहीं है मेरे साथियो इस प्रोग्राम में हर साल काफी रुप्या परबाद होता है अभी मैं हैंड बिल देख रहाता है यह कोपरेटिव सुसाइटी का हमारे समाज के लोग लाख दो लाख रुपे में लेकर के बेईमान हो जाते ही दिफोल्डर हो जाते ही वह कैसी बिजनिस को बढ़ा होगे बड़ा गंबीर भी से है मैं किसी को दस पाँच हजार रुपे दे दू तो सामने वाला लेकर के बेईमानी करने की पहले सोच लेता है तो मैं इस सुसाइटी वालों से हाथ जोड़ करके नवेजन करना चाहूँगा जो इस सुसाइटी का सबसे ओनेस्ट सबसे पढ़िया अदाकारी जो बंदा हो वो बहुजन समाज में एक परचुनी की दुकान खोले और बहुजन हित में कम प्रोफिट पर बहुजनों की सेवा की जाए तब इस बहुजन समाज में कुछ बिजिन की तरफ आकर से तोगा और बात तो बहुत करनी है लेकिन मैं अपनी बात को सोट में कर देता हूँ क्योंकि बाबा साब ने हमें सब कुछ दिया है बाबा साब कह रहे हैं सारा करके सत्ता के मंदर पर कबजा करो और हम लोग भगवान के मंदर पर कबजा करने की सोच रहे हैं बुद्धा कहता है भगवान नहीं है बाबा साथ कहके गए भगवान नहीं है अरे हमें उस भगवान के मंदिर से क्या लेना देना यद आप बोड़ की ताकत को पहचान लोगे और हमारे जैसे क्यांतकारी बंदे की सरकार बनेगी चाए मंदिर हो चाए मस्जिद हो चाए सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को बिद्धालों में बदल देंगे आप वो ताकत पेदा करो अब मांगने की तिक्षा में रहते हैं अभी एम इस टॉलन ने करूना ने भी के बेटे ने ये शित्य करकी दिखा दिया है यह ताकत तुमारे हाथ में होगी तो तुमारे सब्सक्राइब करेंगे आप लोग काम नहीं करते अपनी राजा बनने की ताकत को अध्धा पवा बोदल और साख पूरी में बेख देते हैं कैसे राजा बनोगे कैसे काम करोगे बहुजन के किलाड के लिए और एक और बात बता देता हूं अभी दोर चलना है मोधी को हटा और रहुल लाना है नुट ना गजितने भी बहुजन दीडर je राहुल की बात कर रहे हैं बाई इस्टोलिन क्यों नहीं बन सकता हैमंद सोरन क्यों नहीं बन सकती छर्गे साथ क्यों नहीं बन सकते और बहुजनों के लीडर ही बेवकूप हैं बहुजन येद खामोस रहातो सब कुछ लुट जाएगा रोते रहना और पस्ताना हाथ में कुछ आएगा सापनात और नागनाफ अजगर भिश्दर भारी हैं समय आगया परवरतन का बहुजन हिताय बहुजन सुगाय की बारी है सर्वजन वाले भी कम घातक नहीं है हमारे पुर्खों का अंदोलन सर्वजन हिताय सर्वजन सुगाय नहीं है आप ठोके में मत रहना ये कासी राम साब का अंदोलन नहीं है कासी राम साब बहुजन समाज को हुकम राम बहुजन देखना चाहते थे अखिर तक फश्ता रहा निया बहुतों का सहरा है जेबीम हमारे नारा है आफ सभी को मेरा क्रांक करी जेबीम नोगो बुद्दा झाले!